So welcome welcome to Adobe Premiere 2020। So बात करेंगे हरा background को चेंज करने का, क्योंकि आप सब अब आ चुके हो एडवांस ट्यूटोरियल्स पे, है ना। सो, किसी भी वीडियो का background चेंज करना है, मान लो मैं कोई दीवार चेंज करनी है जो मेरे बैक साइड है, मैं कर सकता हूं, लेकिन मैं करता नहीं, क्योंकि इतना करने से अच्छा एक सिंप्लिसिटी में वीडियो रखो। लेकिन जितना करोगे उतना ज्यादा सीखोगे एंड प्रोफेशनल वे में सीखना चाहो तो आपको ये सब करना पड़ता है, ठीक है। सो उसी की बात करेंगे कि कैसे एक हमने देखा होगा कि लेटे आजकल जो वीडियोस आती है उसमें हम पीछे हरा पर्दा सा लगा देखते हैं, उसका यूज क्या है। जब हम शूट करते हैं हरा पर्दा क्यों लगाते हैं, उसका क्या यूज है ना। सो उसका ये यूज है कि वो हरा पर्दा background हटा देता है और पीछे कोई भी वीडियो लगा सकते हैं। कैसे, चलते हैं स्क्रीन पे एंड देखते हैं। सो, मैं यहाँ ये मैडम जी की कुछ बोल रही है, पता नहीं क्या बोल रही है, लेकिन कुछ तो बोल रही है। ये अपने इस पे रखेंगे, चेंज सीक्वेंस सेटिंग कर लेते हैं एंड वीडियो टू पे रख रहा हूं मैं, एंड इसकी ऑडियो भी मैं ए टू पे कर देता हूं, ओके। इसी के background में मैं एक वीडियो ये वाली रख रहा हूं जो कि फिलहाल तो नहीं दिख रही, लेकिन इसके पीछे मैंने रखी है। ऑब्वियस सी बात है वीडियो की क्वालिटी बहुत ज़्यादा हाई है, तो मैं इसको साइज छोटा कर लेता हूँ, या बड़ा करना चाहो आप बड़ा भी कर सकते हो, जो आपका मन करे, ठीक है। फिलहाल मैं चलता हूँ we to पे, जो मेरी ये मैडम पढ़ा रही है इस वीडियो पे। मैं चाहता हूँ भाई मैडम का background हरा बहुत भद्दा, बहुत गंदा, बहुत ही बेस्वाद लग रहा है। इस background को चेंज करके ये नहर वाला background रख दूं। कैसे, चलते हैं इफेक्ट पे जाओगे, इफेक्ट पे आप टाइप करोगे ultra key, ultra key आप सिलेक्ट करके अपनी we to पे ड्रॉप करोगे, we to जिसमें हरा वाली स्क्रीन है, इस पे ड्रॉप करोगे एंड जाओगे इस वीडियो के इफेक्ट कंट्रोल पैनल पे, ultra key पे। इसमें आप की कलर, कौन सा की कलर चेंज करना चाहते हो, मैं करना चाहता हूं हरा कलर। ऑब्वियस सी बात है हरा कलर ही एक ऐसा कलर है जो एडोब बहुत अच्छी तरह समझता है एंड इसलिए हम हरा background रखते हैं, ठीक है। सिंपली क्लिक करूंगा एंड background साफ, background साफ हो गया, ठीक है। एंड अब देखो ये मैडम जो भी समझा रही है वो मैडम background चेंज के साथ समझा रही है, ठीक है। सो अब मैडम का background नहीं है तो कुछ भी आप background रख सकते हो इसके पीछे। ऑब्वियसली बात है कोई ब्लैक बोर्ड में समझा रही होगी तो ब्लैक बोर्ड वाला कुछ रख दो, उस ब्लैक बोर्ड में अपने आप कुछ पेन पून चल रहा है वैसा कर सकते हो, वो आपकी मर्जी। मैं एक बेसिक आइडिया दे रहा हूँ, है ना। इधर इसी में आपको कंपोजिट रखना है, अल्फा चैनल से आप देख सकते हो कि कितना कितना हुआ है। सो मैडम प्योरली व्हाइट है तो ये हमें प्योरली दिख रहा है, क्लियर कट दिख रहा है ये हिस्सा, एंड जहां ब्लैक की है उसमें हमारा background वाला साइड दिख रहा है, ओके।
एंड इसी में आगे चलते हैं, डिफ़ॉल्ट या एग्रेसिव, मैं एग्रेसिव सिलेक्ट करता हूँ। एग्रेसिव से क्या होता है, एकदम क्लियर कट दिखना शुरू होता है। अब इसमें देखो तो और क्लियर कट दिखना शुरू होगा। सो हमेशा याद रखना एग्रेसिव कर लेना इसको, ठीक है, एग्रेसिव कर लेना। जब आप एग्रेसिव करोगे आपको इनके साथ छेड़छाड़ करने की कोई जरूरत नहीं। करना चाहो टॉलरेंस आप कम ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं कहता कि कुछ करो इसको ना। शेडो करना चाहो शेडो आप कम ज़्यादा कर सकते हो, जितना कम ज़्यादा करोगे उतना अलग अलग दिखेगा आपको भी। अब जैसे यहाँ लाइट लाइट जो है, इस जगह जो आपको लाइट लाइट दिख रहा है, ये अभी थोड़ा बहुत हमें शो हो रहा होगा, लेकिन इतना दिखेगा नहीं वो। अगर आप शेडो थोड़ी सी और कम कर दो तो आपको क्लियर कट दिखेगा, लेकिन अब यहाँ थोड़ी बहुत शेडो दिख रही है जिसकी वजह से फोटो खराब हो जाती है और सेटिंग भी आपकी कस्टम में चली जाती है। तो मैं हमेशा चूज करता हूँ एग्रेसिव। ऑटोमेटिकली एडोब को पता है कि क्या सेटिंग रखनी है, वो उसके हिसाब से रख लेगा। आपको इसके साथ छेड़छाड़ करने की कोई जरूरत नहीं। हाँ, इन केस कभी जरूरत पड़े इसलिए मैंने बता दिया। मेट क्लीनअप ये क्या काम करता है, ये मैं आपको इसके कंपोजिट में जाके दिखाना चाहूंगा, जहां मैं आपको इसका background थोड़ा सा क्लोजअप से दिखाना चाह रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट एंड वन फिफ्टी परसेंट। अब शायद आपको दिख गया इसका background कि मेट क्लीनअप क्या करेगा। चोक अगर मैं कम ज्यादा करता हूं तो इसके ड्रेस में एक हल्का सा अंतर देखो, ये मैडम पतली मोटी हो रही है, दिख रहा है। सो व्यू मोटा रखना चाहते हो आप, गोलाई में रखना चाहते हो तो ये चोक कम रखना, अगर तीखा रखना चाहते हो चोक ज्यादा, ऑब्वियस ही बात है, बाय डिफॉल्ट एडोब ने जो रखा है वही रहने दो। सॉफ्टन एकदम से कट चाहते हो बॉडी में या धीरे धीरे कट चाहते हो, एकदम से कट चाहो एकदम से रख लो, धीरे धीरे चाहते हो तो कुछ थोड़ा सा सॉफ्टन बढ़ा के रखा करना, क्योंकि धीरे धीरे कट अच्छा लगता है। अगर क्लियर कट कर दूंगा तो आपको भी पता लगेगा कि हाँ पीछे कोई और वीडियो चल रही है। सो इसलिए सॉफ्टन थोड़ा सा थोड़ा सा दस तक तो कर ही देना, दस तक कर देना, जिससे पता ना लगे, ठीक है जी। इसी के बाद कंट्रास्ट, ऑब्वियस ही बात है, कंट्रास्ट तो कुछ ज़्यादा आपको समझाने की जरूरत नहीं, ठीक है, ये बाय डिफॉल्ट रहने देना। मिड पॉइंट कि आपको कितना कट चाहिए, ये सारा इसकी बॉडी की आउटलाइनिंग पे काम करता है। क्या, मेट क्लीनअप, बॉडी की आउटलाइनिंग पे काम करेगा सारा मेट क्लीनअप, जिस हिसाब को जिस हिसाब से आपको मिड पॉइंट चाहिए होगा। फिलहाल मैं इन सबको बाय डिफॉल्ट पे रख रहा हूँ क्योंकि एडोब हमसे ज़्यादा समझदार है, ठीक है। एंड स्पिल कलर करेक्शन, आपको सैचुरेशन you कुछ सेट कर रहा हो वो आप कर सकते हो, जिसकी बात हमें ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। सो, इस वे में आपका ये काम हो जाता है। एंड वीडियो अगर आप देखना चाहो तो मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, यहाँ से थोड़ा अच्छा व्यू लग रहा है मेरे को। सो, मैं क्या कर रहा हूँ, इस वीडियो को यहाँ तक क्रॉप कर रहा हूँ, ओके जी।
एंड यहाँ तक इस वीडियो को क्रॉप कर रहा हूँ। एंड आप देखो तो अब थोड़ा सा एक जेन्युइन सा व्यू लग रहा है, तो आप ऐसे कर सकते हो। ये जैसे कुछ बता रही है background का, सो वैसे आप रख सकते हो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी ये presentation. एंड यार अच्छी लगी, background चेंज करना अगर सीखा हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर कर देना। आई होप आपको presentation अच्छी लगी हो। So that's all for this presentation. Thanks for your support. ऐसे सपोर्ट करते रहना एंड सीखते जाओ।